A man is better known by the company he keeps अर्थात यदि आपको किसी व्यक्ति को जानना है वास्तव में तो आप देखें कि उसके संगी साथी कैसे है आज मैं आपके लिए कुछ अनहर्ड, unseen words लाया हूँ यानि ना देखें ना सुनें ऐसे शब्द लाया हूँ जो आपने बहुत ही अगर देखें होंगे तो कम देखें होंगे सबसे पहला शब्द है जैनी जैनी शब्द का अर्थ है मस्खरा ये एक एड्जेक्टिब भी है नाउन भी है मस्खरा ठिठोलिया He is a जैनी He is a जैनी अर्थ है एक मस्खरा है ठिठोलिया है कपिल इसे जैनी कपिल शर्मा कपिल शर्मा इसे जैनी अर्थ है कपिल एक मस्खरा है ठिठोलिया है इसका प्रोग्राम दा कपिल शर्मा शो आता है जो सब लोग बहुत पसंद करते हैं वर्षों से आता चला रहा है ये प्रोग्राम और वर्षों से वो व्यक्ती हसाता चला रहा है कबिल शर्मा मेक्स अस लाफ बाइ जैनी टिक्स यहाँ पर adjective की तरह इस्तर्वाल किया है मैंने जैनी ट्रिक्स मस्खरे वाली ट्रिक्स माने चाले कर्तब अपने मस्खरे वाले कर्तब्यों से वह हसाता चला रहा है या हसाता है यहां पर तो हसाता है इसकी है कपिल शर्मा मेक्स अस लाग हमें हसाता है कॉसेडिव वर्भ है ये बाई हिस जैनी टिक्स अपने कर्तवों के द्वारा मस्खरे कर्तवों के द्वारा मस्खरी पर्फॉर्मेंस के द्वारा हमें हसाता है दूसरा शब्द है जप, तेजी से जाना इसका आर्थ होता है आज कल आपने देखा ही होगा दा यंग बॉइज जप अन देर बाइक्स दीज आज कल जदतर लोग अपनी बाइक्स पर यानि मोटर साइकल पर बहुत तेजी से चलते चले जाते हैं बहुत तेजी से जाते हैं चाहें किसी का एक्सीडेंट हो चाहें कोई गिर है चाहें कोई मरें बहुत तेजी से मोटर साइकल पर जाते हैं क्यों यह आप सबकों पता है The young boys zap on their bikes these days, आज कल बहुत तेजी से बाइक्स पर जो जंग जैनलेशन के बच्चे हैं मिश्य शुरूप से लड़के वो निकल जाते हैं बाइक्स पर, जीरो, जीरो का अर्थ आपने सुना होगा, जीरो शुन्य, वो तो अर्थ होता ही है, लेकिन आपने ये अर्थ नहीं सु साधा जाता है और exact इस्थान पर उनको गिराया जाता है, दा मिशाइल्स वर जीरो, इन ओन शब्दा आएगा, इन अलग है, ओन अलग है, इन ओन दा एनिमी कैम्स, निशाना साधा गया, मिशाइल्स का निशाना दुश्मनों के कैम्स की तरफ साधा गया, या दुश्मनों केंप पर साधा गया जैप बेहोश करना भी इसका अर्थ होता है जैप का लिए बिफोर हार्ट ऑपरेशन उसे हार्ट के दिल के ऑपरेशन से पहले उसे बेहोश कर दिया गया लिए जितने भी शब्द मैंने जो लिये हैं वो शब्द के सब बोलने में भी अच्छे लगते हैं जादे तरह सब जैड से हैं देखिए ही वाज जैप बिफोर हार्ट ऑपरेशन दिल के ऑपरेशन से पहले उसे बेहोश कर दिया गया जील जील जोश को कहते हैं उस्साह को कहते हैं ही शोड ग्रेट जील इन हेलपिंग दा पुर गरीबों को He showed his great zeal, बहुत उत्सहा, बहुत जोश उसने दिखाया इन helping the poor, गरीबों की मदद करने के लिए उसने बहुत उत्सहा दिखाया The leader भी लिख सकते हैं इस जगे, अगर चाहें तो लिख सकते हैं He या She लिख सकते हैं Zealot, Zealot का समझ ले, Z-E-A-L-O-T Zealot कटरपंथी को कहते हैं Dharmic कटरपंथी Some people are religious zealots अर्थात, कुछ लोग धार्मिक कटरवादी होते हैं धार्मिक कटरपंथी होते हैं कुछ लोग Some people Some people are religious zealots अर्थात कुछ धार्मिक कटरपंथी होते हैं यह इसकी सेकेंड और थार्ड फार्म है देखें The aeroplane zoomed across the sky Zoom करते हुए आकाश में निकल गया तेजी से आकाश में निकल गया Aeroplane यानि हवाई जान जूम करते निकल गया तेजी से आकाश में The motorbike zoomed past us हमारे past से motor cycle जूम करके तेजी से निकल गया अब देखें zoom in माने क्या होता है Zoom in जो हमें दूर की चीज़ को पास दिखाना होता है Zoom lens के मदद से दूर की चीज़ को पास दिखाना होता है किसी भी चीज़ को तो हम zoom in lens की मदद लेते हैं अर्थाथ इसकी मदद से दूर की कोई चीज़ है तो उसको करीब में दिखाना कैमरे का काम है ये देखें फिल्म दा होल बिल्डिंग फस्ट पहले पूरी बिल्डिंग का इमार्स का फोटो लो और उसके बाद डैनमा ने तब जूम इन दा डोर तो डोर को यानि डोर को जो दर्वाजा है एक मकान का उसको धीरे धीरे करीब में लाओ अर्थाथ जूम इन करो किसको दर्वाजे को अब जूम आउट एक शब्द है उसका क्या अर्थ है दूर से तस्वीर लेना जैसे हमें बहुत पूरी घीर की तस्वीर लेनी है पूरे मेले की तस्वीर लेनी है जूम आउट लेंस के द्वारा ही ऐसा होता है दूर से तस्वीर लेना जिससे वाइड दरश वाइड सीन आ सके मान लिया पूरी घीर पूरा मेला दूर से लेनी टू šो ड़ोओ He килं के तूरी घीर as K The Camera ढूंठDosoh the whole결ad के ईसके जूम-अ आया शे जूम-आज़दी का मुझे और रखरीय दिए सर्वूच-श्खर चाहिए वो ब्रति का हो और चाहिं वो सूरज का हो और चाहिएए वो चार्णद का हो देखें सर्वोच्च शिखर, she read at the zenith of her career, she read at the zenith of her career, या career, at 40, 40 साल की उमर में वो अपने सर्वोच्च शिखर पर, अपनी लाइफ के सर्वोच्च शिखर पर पहुँच गई, देखें, the sun reaches its zenith at midday, दोपहर को बारे बहें, सूर्ज अपने सर्वोच्च शिखर पर पहुँच जाता है, the sun reaches its zenith at midday, midday माने दोपहर, कैसी लगी है मेरे वीडियो, like करें, share करें, subscribe करें, God bless you, thank you very much.